आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दौर में Artificial rain यानी कृत्रिम वर्षा कोई नया टर्म नहीं है। बाढ़, सूखा, हीटवेव, तूफान, जंगल में आग जैसी सूरतों की स्थिति को काबू करने के विकल्प के रूप में कृत्रिम वर्षा की चर्चा होती है। फिलहाल इसकी चर्चा दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण और इसके कारण गंभीर होते हालात के मद्देनजर हो रही है। दिल्ली में बीते कई दिनों से प्रदूषण का स्तर गंभीर बना हुआ है। गंभीर से यहाँ से मतलब है कि दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स 401 से 500 के बीच बना हुआ है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक जब ए क्यू आई शून्य और 50 के बीच हो उसे अच्छा कहा जाता है। इक्यावन और 100 के बीच संतोषजनक, 101 और 200 के बीच मध्यम, 201 और 300 के बीच खराब, 301 और 400 के बीच बहुत खराब, 401 और 500 के बीच गंभीर माना जाता है। फिर प्रदूषण स्तर से निपटने और इसे नियंत्रित करने के लिए दिल्ली सरकार ने एक के बाद एक कई घोषणाएं की हैं। जब वायुमंडल में प्राकृतिक रूप से बने बादल खुद बरसात कराते हैं तो उसे नेचुरल रेन यानी प्राकृतिक वर्षा कहते हैं। कई बार ऐसा होता है कि बादल बनते हैं पर उनके अंदर की कुछ अपूर्ण प्रक्रियाओं के कारण वो बारिश नहीं करा पाते, या बरसात होती भी है तो वो केवल बादलों तक रह जाती है, धरती तक नहीं पहुंच पाती है। इस तकनीक के तहत जब बादलों में बरसात के बीज डालकर वर्षा कराई जाती है तो उसे कृत्रिम वर्षा कहते हैं। इस तकनीक का नाम है cloud seeding. Cloud seeding दो शब्द यानी क्लाउड और सीडिंग से बना है। क्लाउड का अर्थ है बादल और सीडिंग का मतलब है बीज बोना। सुनने में अजीब लग सकता है, लेकिन आसान शब्दों में कहें तो बादलों में बारिश के बीज बोने की प्रक्रिया को Cloud seeding कहते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि बीज के रूप में सिल्वर आयोडाइड, पोटेशियम क्लोराइड और सोडियम क्लोराइड जैसे पदार्थों का इस्तेमाल किया जाता है। इन पदार्थों को एयरक्राफ्ट आदि की मदद से बादलों में छिड़का जाता है। ये पदार्थ बादल में मौजूद पानी की बूंदों को जमा देती हैं, जिसके बाद बर्फ के टुकड़े दूसरे टुकड़ों के साथ चिपक जाते हैं और बर्फ के गुच्छे बन जाते हैं। ये बर्फ के गुच्छे जमीन पर गिरते हैं। आमतौर पर सूखे और बाढ़ की स्थिति से निपटने के लिए कृत्रिम बारिश करवाई जाती है। इसके अलावा जंगल में भीषण आग लगने, असहनीय गर्मी या हीट वेव, तूफान और प्रदूषण को कम करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। इजराइल नियमित तौर पर कृत्रिम वर्षा करवाता है क्योंकि यहाँ प्राकृतिक बारिश बहुत कम होती है। आज के वक्त में संयुक्त अरब अमीरात भी रिसर्च प्रोग्राम और ऑपरेशनल प्रोग्राम में कृत्रिम वर्षा करवाता है। इजराइल नियमित तौर पर कृत्रिम वर्षा करवाता है क्योंकि वहां प्राकृतिक बारिश बहुत कम होती है। आज के वक्त में संयुक्त अरब अमीरात भी रिसर्च प्रोग्राम और ऑपरेशनल प्रोग्राम में कृत्रिम वर्षा का इस्तेमाल करता है। चीन ने साल 2008 में बीजिंग ओलंपिक्स के दौरान एयरक्राफ्ट और ग्राउंड बेस्ड गन की मदद से Cloud seeding की जिसके बाद उन्हें प्रदूषण को नियंत्रित करने में काफ़ी मदद मिली। भारत की बात करें तो यहाँ पहले भी Cloud सीडिंग होती रही है, लेकिन अब तक यह विदेशी एयरक्राफ्ट, विदेश के सीडिंग टूल और विदेश के ही वैज्ञानिक इंजीनियर की मदद से किया गया है। पहली बार ऐसा है कि आईआईटी कानपुर ने अपना सॉल्ट यानी केमिकल डेवलप किया है। एयरक्राफ्ट आईआईटी कानपुर का है और सीडिंग टूल भी हमने खुद ही तैयार किए हैं। तो दिल्ली में अगर इसको इस्तेमाल में लाया जाएगा तो यह पूर्ण रूप से स्वदेशी होगा। और जहां तक बात इसके कारगर साबित होने की है तो ये सीडिंग पर निर्भर करता है। अगर सीडिंग सही तरीके से हुई तो हर लिहाज से ये कारगर साबित होगा, क्योंकि एक बड़े क्षेत्र में जब बरसात होती है तो प्रदूषण अपने आप नियंत्रित हो जाता है।